देर बाद आने वाला है लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें आरजडी प्रदेश अद्यक्ष जगदानन सिंग ने बयान दिया है सियमितीश कुमार को लेकर उन्होंने बयान दिया है आरजडी में कोई भी पद खाली नहीं है जो दिमागी तोर पर असहज हो उस पर भरोसा करना मुश्किल है तो सियमितीश कुमार को लेकर ये बयान दिया है जगदानन सिंग ने बीजेपी के विजय उत्सब पर भी जगदानन सिंग ने निशाना साधा है तो बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दे जिस तरीके से कल सियमितीश कुमार आरजडी के इफ्तार पार्टी में शामिल हुए थे और उस इफ्तार पार्टी के बाद से तेज प्रताप यादों ने बयान दिया था कि अब नितीश कुमार की एंट्री हो चुकी है और उसके बाद अब प्रदेश अद्यक्ष का ये बयान कई तरह की सवाल खड़ी करता है तो बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दे आरजेडी का सियम नितीश पर निशाना बीजेपी के विजय उत्सवा पर भी जगदानन्द सिंग जो आरजेडी के प्रदेश अद्यक्ष है उन्होंने निशाना साधा है और निशाना साध्य ये कहा कि कोई पद खाली नहीं है मृतुंजा तिवारी हमारे साथ जुड़ेवे हैं मृतुंजा तिवारी आप से जानना चाहेंगे किस तरीके से देखा जाए जगदानन सिंग के इस बयान को नहीं देखिए हमारे प्रदे सध्यक चादर ने जग्दावावु ने तो ठीकी बात कही है हम लोग तो असपस करी चुके हैं कि मुक्षयमंतरी तपद मुक्षयमंतरी का ताज जस्पी जादर जी को जनता ने पहनाया है तो कलके इप्तार के बाद इस तरह बियार में सियासत की रफदार बढ़ी है इससे लोग तरह तरह की अठकले लगा रहे हैं लेकिन मृतिंजे टिवारी सियासत की जो रफदार बढ़ी उसको बढ़ाया किसने तेजप्रताप यादों ने सबसे पहले बयान दिया और आज जो बयान जगदानन सिंग दे रहे हैं कि जो दिमागी तोर पर आसाहज हो उसका भरूसा करना मुश्किल है तो साफ सा बताईए क्या ये इशारा तेज प्रताब की तरफ है देखे एक बात असपश्ट है कि कल के जावते इप्तार में सभी लोगों को आमंतरन दिया गया सब लोग पहुँचे सब लोगों ने दुआ किया प्यार की तरक्की के लिए बेहतरी के लिए खुसाली के लिए तो इप्तार के बहाने जो लोग सियासत की बात ये सियासत के चस्मे से इसे देख रहे हैं ये तो गलत है ये तो जावते इप्तार में तो सब लोग आये हैं तो अगर राजनितिक ब्यक्ति इसी वी मोके पर इकटे होते हैं तो राजनितिक बाते होती हैं लेकिन मृतुन्जी जी ये समझ में नहीं आता है कभी आप नितीश कुमार को ओफर देते हैं आरजुडी की तरफ से कभी ओफर दिया जाता है कभी कहा जाता है कि उनके लिए कोई भी पद खाली नहीं है आपर का सवाल नहीं है सवाल है बिहार की जनता की बहतरी के लिए बिहार की बलाई के लिए जो लड़ाई तेजस्वी जी लड़रे हैं उसमें जनता की बलाई है हम लोग असपस्ट कर चुके हैं कि जो भी लोग जो बात भी बिहार को ले करके की जा रही है यह बुल्डोजर चलेगा और बुल्डोजर वाली राजनिती की बात करते हैं उनको संदे से यहां बुल्डोजर नहीं तेजस्वी जादर जी का कलम चलेगा जिसे लोगों को रोजगार मिलेगा बुकमरी कम होगी महगाई कम होगी बरस्टा चार अपराथ कम होगा लेकिन मृतुञर तिवारी एक बात बताईए नितीश कुमार आज कह रहते कि इफ्तार पार्टी के कोई सियासी माइने नहीं निकाले जाने चाहिए लेकिन जगदानन्द सिंग जिस तरीके से यह बयान दे रहे हैं पहले एक बार मृतुञर तिवारी उस बयान को हम सुना चले मिर्तुञर तिवारी जी आपसे हम जानना चाहेंगे कि आकर राजनीती कौन कर रहा है सबसे पहले शुरुआत तेज प्रताप ने की थी देखिए राजनीती की बात नहीं जब आप सियासत का सवाल करेंगे तो सवाल का जवाब तो सियासत ही हो कि चसमे से हिना आप देख रहे हैं हमारा इवतार के बहाने यह जो आप देख रहे हैं कि इसमें कोई सियासत हो रही है हम लोगों ने असपस कहा कि कल सब लोगों को सब लोगों ने दूआ मांगी व्यार की तरक्षी वे तरीकुसाली के लिए अब आगे क्या होगा राजनीती में संभावनाओं के द्वार खुले होते हैं वो क्यों दे रहा है कि नितीश कुमार के लिए कोई पदी खाली नहीं है भाई ये तो अब यही बात तो हम ले भी कर रहे हैं सब लोग कर रहे हैं कोई भी बेक्टिक कोई हमारे पार्टी के सारे नेता सारे पार्टी के लोग क्या कर रहे हैं कि यहां हम लोगों ने पार्टी राष्टी नेत्रिस उने पार्टी के जो राष्ट कारिकारी कारिकारी है निर्ने लिया हमारे नेस्ता तियुघ जादव जी हैं, महाः गठवन्नीन ने मुखमंटरी का कर दिया और जन्ता के आशिरवास सबसे बड़े दल के रूप जैसे को मुखमंटरी बनने के लिए लेकिन इसे साथना तेस से बदल लिया गया तो मुख्यमंत्री का अपत कहां खाली है मुख्यमंत्री तो तेजस्वी जादव जी ही होंगे इसमें कहां कोई कंशूजन है किसी को कंशूजन नहीं रहना चाहिए यह असपक्ष्ट है लेकिन यह जो बात बोला गया है कि जो दिमागी तोर पर आसाहज हो उसका भरुसा करना मुश्किल है यह किसके लिए हो सकता है क्योंकि सबसे पहले शुरुआत तो तेजपरताप नहीं की थी और तेजपरताप यादो और जग्दानन सिंग के बीच जो एक तरह से तल्ख बयान बाजी होती है वो किसी से चिपी नहीं है देखिए बेवज़ा का इस बात को आप तूल दे रहे हैं उसका कहीं से कोई लेना देना नहीं है आप इस बात को दूसरे एंगल से मत जोड़ दीजिए अभी इफ्तार है इफ्तार की ख़वर को इफ्तार तक ही रखिए बाटी के लिए इंतिजार कीजिए अच्छा ठीक है तेज प्रतार आप यादो कहे रहे थे कि सिक्रेट बात चीत हुई है तो चाचा भतीजे में सिक्रेट बात चीत हो गई उसके बाट पार्टी के प्रदेश अज्यक्ष इस तरह से भायान दे रहे तो सेक्रेट बात का मतलब जा है आपको जानकारी है हमको जानकारी है और चाचा बतीजे के बीच में बात की जानकारी जब खुद ही कारे सेक्रेट बात हुई तो सेक्रेट का मतलब है कि वो सिर्फ वो ही जानते होंगे चाचा बतीजा ही तो अभी इस बात को लेकर के जो आइने मतलब नहीं है अभी मतलब यह है कि हमारे नेता तेजस्पी जादर जी की ताजपोसी ही होगी यह आने वाले दिनों में आपको देखने के लिए मिलेगा अभी की ख़वर इतनी ही है अच्छा ठीक है मिरतुन्य जी आप बने रहे तेजप्रता प्यादों ने क्या आप समझना चाह रहे है जंता को दिखाना चाह रहे है जंता भी समझ रही है जो ना समझे अज़ोगे अनारी है अच्छा ठीक है तो रहा आज जंता को सनवा देते हैं तेजप्रताब को हुआ है काफी देर तक बात किया आपने नॉर्मल पॉल्टिकल बात हुआ आपने लिखा था कुछिन पहले पने टूट पे चाचा के इंट्री अब होगे नहीं होगे उन से नाप पूछिएगा हम तो भो लोग रहेंगे सब लोग सब लोग सब लोग सर्कार बनाने के लिए प्रताब यादव ने जो कहा है उसके मुटाबिक सरकार बने इसकी कवायत यहां से तेज हुई है उन्होंने कहा है कि हम मेहनत कर रहे हैं तेजसी को सीम बनाने के लिए आरजेडी में आना चाहे तो क्या सरस्वागत करिएगा आप लोगन का मैं गहरा हुआ हमारी की तरह सबकर स्वागत है आरजेडी की नेटियों को जो मानेगा हम उसके कर क्यों करेंगे लेकिन कोई पाद यहां पर दो के लिए खाड़े ने पीस कुमार आरजेडी में आना चा कुमार जी इफ्तार पार्टी पर नितीश कुमार का शरीक होना उसके बाद से एक नई हवा जो है बिहार की राजनीती में इधर उदर घूम रही है उसके बाद जगदानंद सिंग ने ये बयान दे दिया कि अब नितीश कुमार की कोई एंट्री होई नहीं सकती है प्राजनीतिक इफ्तार नहीं था इस पर आजनीतिक प्राजनीतिक क्यासवाजी कोई लगा रहा है ते उनका माम लगा था उनके पुछिए ना उनके जो लेता है उनके बेटा जो रात में आपके चैनल पर बोल रहे थे उनके पुछिए ना उनको पैच करिए आपकी बात आपकी बात आपका बैस नहीं होना था इस पर इफ्तार इस पर इसके रास्तिय विमर्ष में सोमेता का परशे दिया है राजनेती का सब्वेता का नहीं जो मियान राश्टे जन्ता दिनके पने सब्वेती में दिया है उनका मामला हो सकता है हमारी पार्टी साफ तौर पर बिहार के विकास के लिए समर्पित है और हम अपना काम करें चली हम अमहर साथ मृतन जे तिवारी जेडियू को साफ करिये कि उनको जरुवत ही न्य जरुवत आपको है हम को जो जत्ता के लिए बेचर नहीं है हम जनता की चिन्ता है जन्ता की भलाई की चिन्ता है लेकिन जो एक सियासी शिगूफा चोड़ा गया वो तो आप लोगों की तरफ से ही चोड़ा गया को यह सिगूपा का सवाल की दह सब देख रही है सब्सक्राया सै चलिए तेश प्रताब प्यादो हमारे साथ जुड़ चुके हैं तेश प्रताब जी बहुत स्वागत है आपका जग्दानंद सिंग का बयान अब आपके पास आ गया आपने एंट्री की बोड लगा दी लेकिन कह रहे हैं जग्दानंद सेंग की नो एंट्री नितीश कुमार क लेकिन वो तो कल दस नमर आये नहीं थे पहले जक्तानंद सिंग से पहले ये सवाल किया जाए आपके चैनल के मात्यां से कि कल दस नमर में जब पूरे सारे लोग थे बिहार की महान जनता आदर्निये पूझनिये जनता तमाम लोगा उपस्तित है बड़े बड़े दिगज इसने रूठना क्या सरकार बनाना है इसको तो सरकार बनाऊं गा कैं कि क्या चाते हैं ज Cristолов नहीं जातना ने चाहते हैं कि यह नहीं बने चाहिए और खुल करके सामने आ करके हम दोनों बच्चों को गले लगा करके और यह बनाना चाहिए और प्रताब जी एक बात उन्होंने कई है जिसको मैं कोड करना चाहूंगा और आप ही से जवाब चाहूंगा जी का मैं आपको बता रहा हूँ पीटाजी का बेल हो गया है इसलिए पूरे हाटास हो गया है कि अब इनका सूपरस्ताफ हो जाएगा इसलिए इस तरीके का अनर्गल बयान दे रहे हैं जग्दा नंसिंगी आदर्मी हैं हमारे पूजनी हैं चचा है चचा समान है लेकिन इस कि जो दिमागी तोर पर असहज हो भरूसा करना उसका मुश्किल है यह किसके लिए हो सकता है आपके अनुसार देखिए कौन दिमागी तोर्च पर असहज है वो तो सामने पीसी का सामने जाहिर कर दिया कि कौन दिमागी रूप से असहज है कौन दिमागी रूप से पागल ह कि इसको राची पागल खाने जाने चाहिए तो सामने दिखाई दे दिया अच्छा एक बात बताईए एक बात आपने कही थी मुझे बड़ी अच्छी बात लगी थी तेश परताब जी कि चाचा भतीजा के बीच में बात हुई है और वो तस्वीरों में दिख भी रहा था कितने अच्छे से आप लोग हंस के बात कर रहे थे बिलकुल लग रहा था कि सगे चाचा भतीजा है और आपने कहा था कि चाचा भतीजा के बीच कोई नहीं आएगा तो क्या जगदा नंड सिंग चाचा भतीजा के बीच में आने की कोशिश कर रहे हैं? चाचा बतीजा के बीच में आना चाहते हैं तो ये बायान क्यों आप दे रहा है आपने तो इससे पहले बायान दे दिया था कि अच्छी बात है चलिए मिल के सरकार बनाएंगे लेकिन ये बायान जगदानन सिंग का आपको नहीं लगता कि एक बार फिर से दूरियां पैदा क कर देगा तो इसमें इस इन चीजों में पढ़ने से कोई लाब है अब जिसमान लिए कि आप कोई दर्वाजा पर आएगा तो उनको समान देना है अब जक्तानन सिंग जी होई हमारे आदर नी है हमारे चचा समान है लेकिन इन बैयानों से मैं आपके चैनल के मादेन से काऊँगा कि बचना चाहिए इन बैयानों में नहीं पढ़ना चाहिए लोग उल जाती है लड़वाती है लेकिन इन चीजों में नहीं रहना चाहिए इन चीजों से दूर रहना चाहिए सब लोग आदर निये हैं नंद सिंग पर तेज प्रताप ने कहा है कि उनको इस तरह के बयान से बचना चाहिए और निकीश कुमार पर जो बयान जगदा नंद सिंग दे रहे हैं वो हताशा में बयान दे रहे हैं उनके पिता जी को जमानत मिल गई है उसके बाद से वो हताशा में है तो मुख्यमंत्री नजय। झाल